गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आशा करती हूँ कि आप सभी लोग अपने अपने घरों में स्वस्थ व सुरक्षित होंगे। बच्चों, जैसा कि आप सभी को पता है, विद्यालय पुनः खुल गए हैं, सभी बच्चों ने फिर से स्कूल आना शुरू कर दिया है। तो आइए पुनरावृत्ति करते हुए हम शुरू करते हैं Mission Shikshan Samvad के अंतर्गत दैनिक पठन पाठन में गृह शिल्प का कक्षा आठ का पाठ कढ़ाई कला। आइए शुरू करते हैं। हमारे देश में प्राचीन काल से कढ़ाई कला का प्रचलन रहा है। कढ़ाई एक ऐसी कला है जिसका आकर्षण प्रत्येक देश, प्रत्येक काल में रहा है। हमारे देश के विभिन्न प्रदेशों में, प्रदेशों की कढ़ाइयाँ उसी प्रदेश के नाम से प्रसिद्ध हैं, जैसे कश्मीर की कश्मीरी कढ़ाई, पंजाब की पंजाबी कढ़ाई, सिंध की सिंधी कढ़ाई, गुजरात की गुजरा, गुजराती तथा राजस्थान की शीशा आदि लगाकर राजस्थानी कढ़ाई। इन प्रादेशिक कढ़ाइयों की अपनी अलग विशेषता होती है, जिन्हें देखने से ही पता लग जाता है कि यह किस प्रदेश की कढ़ाई है। सितारा, गोटा, जरी, कुंदन, मोती आदि से की गई कढ़ाई। वस्त्रों पर कढ़ाई करने से उनकी सुंदरता बढ़ जाती है। नए नए टाँकों के प्रयोग से कढ़ाई और भी सुंदर दिखाई देती है। आधुनिक समय में कढ़ाई कला के प्रति लोगों की विशेष रुचि होने के कारण कढ़ाई कला के क्षेत्र में बहुत प्रगति हुई है। केवल धागे से ही नहीं वरन सलमा, सितारा, गोटा, मोती, कुंदन, जरी आदि की कढ़ाइयाँ आँखों में चकाचौंध उत्पन्न कर देती हैं। कढ़ाई को कला के रूप देने के लिए आवश्यक है कि कढ़ाई संबंधित कुछ नियमों का पालन करें। कढ़ाई के नियम। नंबर एक, नमूना आकर्षक और उचित आकार प्रकार का हो। कढ़ाई के उपकरणों का उचित स्थान पर अवश्य उपयोग करें। जिस वस्त्र पर कढ़ाई करनी है वह हल्का या गहरा किसी भी रंग का हो सकता है, किंतु रंग पक्का होना चाहिए। वस्त्र पर नमूना स्पष्ट छापें, जिससे कढ़ाई करने में सुविधा हो। नमूना छापते समय नमूने के ऊपर पेंसिल सही ढंग से चलाई जाए ताकि नमूना सही उतरे। उचित सुई का प्रयोग करें। साड़ी के लिए वायल, मलमल, आरगंडी तथा तकिया के गिलाफ, मेजपोश और चादर ट्रे कवर, टिकोज़ी आदि के लिए पॉपलिन, टेरीकॉट, कैसमेंट, मैटी आदि कपड़ों का कपड़े लेना चाहिए। नमूना वस्त्र के अनुसार ही कढ़ाई के टाँकों का चुनाव करना चाहिए। जैसे शेड वर्क की कढ़ाई महीन वस्त्र वॉल, जॉर्जेट, अर्गंडी आदि में ही बनती है और उसी में अच्छी लगती है। कट वर्क की के लिए काज स्टिच का प्रयोग करना चाहिए। सटीक स्टिच बनाकर कटिंग करके करेंगे तो वह खुल खुल जाएगी और सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। इसलिए कट वर्क के में काज स्टिच बनाते हैं। रंगीन धागों का चुनाव, धागों का रंग पक्का और चमकदार होना चाहिए। बाज़ार में विभिन्न रंग के धागे मिलते हैं। कढ़ाई करते समय रंगों के मेल पर अवश्य ध्यान देना चाहिए। क्या आप रंगों के बारे में जानते हैं कि हल्के विभिन्न रंग कैसे बनते हैं? प्रमुख रंग, मुख्य रंग या प्राकृतिक रंग तीन होते हैं, लाल, नीला, पीला। इस, इनके मिश्रण से जैसे लाल और नीला मिलाने पर बैंगनी रंग, नीला और पीला मिलाने पर हरा रंग और पीला व लाल मिलाने पर नारंगी रंग बनता है। बैंगनी, हरा और नारंगी रंग को मुख्य रंग के मिलाने से बनाते हैं। इन्हें द्वितीय रंग या गौण रंग कहते हैं। इसी प्रकार इन रंगों को कम ज़्यादा मिलाने से और भी और कभी कभी कई रंग मिलाने से नए शेड के रंग तैयार किए जाते हैं। इन्हें, इन्हीं रंगों से धागों का की रंगाई होती है। काला और सफ़ेद रंग मिलाकर स्लेटी रंग के कई शेड बनते हैं। विरोधी रंग, लाल का विरोधी हरा रंग तथा पीले का विरोधी नीला रंग होता है। हम कढ़ाई में विरोधी रंग भी लगा सकते हैं, किंतु ध्यान रहे कि कढ़ाई सुंदर और आकर्षक दिखनी चाहिए। रंगों की संगति करना भी एक कला है। अलंकारिक डिज़ाइनों में में काला, सफ़ेद या सामान्य लाल रंग, पीला, नारंगी, बैंगनी, हरा आदि रंग लगाकर सुंदर कढ़ाई कर सकते हैं। किंतु फूल पत्ती वाले स्वाभाविक डिज़ाइनों में स्वाभाविक रंग ही लगाना चाहिए। पत्ती लाल एवं फूल हरा नहीं बनाना चाहिए।
इसी प्रकार पक्षियों एवं जानवरों के चित्र की कढ़ाई करने पर उन्हीं पक्षियों एवं जानवरों के रंग के धागे लगाने, लगाना चाहिए। कढ़ाई के लिए नमूने तैयार करना। आजकल बाज़ार में विभिन्न प्रकार के नमूनों की पुस्तकें मिलती हैं, जैसे साधारण कढ़ाई के नमूनों, क्रॉस स्टिच के नमूनों, कट वर्क के नमूनों तथा सिंधी कढ़ाई के नमूनों की पुस्तिका आदि। आज से कई वर्ष पूर्व सिंधी कढ़ाई बिना छप, छापे फ्री हैंड कढ़ाई केवल अंदाज से सूझबूझ के साथ बनती थी। अब बाज़ार में सिंधी कढ़ाई की पुस्तिका मिलने से कढ़ाई सरल हो गई है। कभी कभी ऐसा होता है कि हमें कोई डिज़ाइन पसंद नहीं आती या अपनी मनचाही डिज़ाइन नहीं मिलती। कपड़ों पर नमूना छापते समय ध्यान रखने योग्य बातें। वस्त्रों के, वस्त्र के अनुसार छोटा या बड़ा नमूना चुनना चाहिए। वस्त्र पर नमूना छापने से पूर्व नमूना और वस्त्र पर कढ़ाई काढ़ने के स्थान निश्चित कर लेना चाहिए, क्योंकि एक बार नमूना छप जाने के बाद स्थान बदलना कठिन होता है। नमूना स्पष्ट छापना चाहिए, इससे कढ़ाई करने में सुविधा होती है। कपड़े पर कार्बन पेपर और नमू, कार्बन पेपर और नमूना रखने के बाद पिन लगा लेना चाहिए ताकि वह स्थिर रहे और इधर उधर ना हिले। नमूना नुकीली पेंसिल से उतारना चाहिए। नमूना समतल स्थल स्थल स्थान मेज पर या तख्त पर रख कर छापना चाहिए। नमूना छापने के लिए tracing paper, carbon paper, pin, pencil, नमूना, नील, गेरू समतल स्थान की आवश्यकता पड़ती है। जिस विधि से छापना हो उस, उसकी सभी सामग्री एकत्रित करके छापना आरंभ करना चाहिए। आइए बच्चों, अब हम इसका अभ्यास कार्य देखते हैं। वस्त्रों की सुंदरता बढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे? दूसरा प्रश्न है, कढ़ाई करते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? तीसरा प्रश्न है, मुख्य रंग कौन से हैं? द्वितीय या गौण रंग कैसे बनाए जाते हैं? वस्त्रों की सुंदरता बढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे? कढ़ाई के लिए नमूना कैसे तैयार करते हैं? नमूना छापते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? इन सभी प्रश्नों को बच्चों बच, सभी बच्चे अपनी कॉपी में लिखेंगे और याद करेंगे। इसी के साथ आज का यह पाठ समाप्त होता है। कल नए पाठ के पुनराभ्यास के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक सभी बच्चों के लिए सभी बच्चों को नमस्कार।